हाय, आज इस वीडियो में हम समझेंगे Inertia. सर एल्बर्ट आइंस्टाइन का एक बहुत ही फेमस कोट है, nothing happens until something move. आपको क्या लगता है कि आइंस्टाइन के ऐसा कहने के पीछे क्या लॉजिक हो सकता है? आज की इस वीडियो में हम इस लॉजिक के पीछे छुपे हुए Inertia को ही डिस्कस करने वाले हैं। बट Inertia की बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए हमें सर आइजैक न्यूटन के द्वारा दिए गए फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को एक बार फिर से देखना होगा। According to first law of motion, an object will remain at rest और in uniform motion until acted on by an external force. In simple words, कोई भी ऑब्जेक्ट वही काम करना चाहता है जो वो कर रहा होता है। इट मीन्स अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो अपने रेस्ट की पोजीशन में ही रहना चाहता है, और अगर वो मोशन की स्टेट में है तो वो खुद को मोशन में ही रखना चाहता है। ऑब्जेक्ट की इस टेंडेंसी को ही हम बोलते हैं Inertia, और इस Inertia की वजह से ही फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को हम लॉ ऑफ Inertia भी बोलते हैं। तो चलिए अब हम समझते हैं what is inertia, and we also discuss the effect it has and what affects it. Inertia is a resistance offered by an object to change its state of motion. अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहता है, और अगर मोशन की स्टेट में है तो सेम वेलोसिटी के साथ वो मोशन में ही रहेगा। जब तक इन ऑब्जेक्ट पर कोई अनबैलेंस फोर्स नहीं लगता तब तक ये अपनी स्टेट में कोई भी चेंज नहीं करेंगे। चलिए अब Inertia को कुछ एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। सपोज एक ट्रक रोड पर चल रहा है, इस ट्रक के ऊपर कुछ अनटाइड लोड रखा है। अब अगर अचानक से ब्रेक अप्लाई किए जाएं तो ट्रक तो स्टॉप हो जाएगा, लेकिन इसके ऊपर रखा हुआ लोड आगे की साइड मूव करेगा। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि लोड अपने मोशन की स्टेट को रिटेन करने की कोशिश कर रहा था। अनडिस्टर्ब ऑब्जेक्ट के अपने मोशन की स्टेट को मेंटेन करने की टेंडेंसी को ही Inertia कहते हैं। चलिए Inertia का एक और एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज एक ग्लास है जिसमें कुछ पानी है, इसके ऊपर एक कार्ड रखा है और उस कार्ड के ऊपर एक कॉइन है। जब इस कार्ड को अचानक से खींचेंगे तो कॉइन ग्लास में गिर जाएगा और कार्ड बाहर की साइड मूव कर जाएगा। ऐसा इसलिए हुआ बिकॉज कॉइन रेस्ट में था और वो अपने मोशन की स्टेट को मेंटेन कर रहा था। अब क्योंकि कार्ड और कॉइन इन दोनों पे लगने वाला फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स से कम था, इसलिए कॉइन ग्लास में गिर गया। लेकिन क्या आप बता सकते हैं कि सभी ऑब्जेक्ट का Inertia आपस में इक्वल होगा? सभी ऑब्जेक्ट अपने मोशन की स्टेट को रेजिस्ट तो करते ही हैं, तो सभी ऑब्जेक्ट की Inertia भी सेम होनी चाहिए। बट ऐसा नहीं होता, क्योंकि Inertia हमें बताती है कि कोई ऑब्जेक्ट अपने मोशन को किस लिमिट तक रेजिस्ट कर सकता है।
अगर किसी ऑब्जेक्ट की Inertia हाई है तो उसको मूव करने के लिए हाई फोर्स अप्लाई करना होगा। यहाँ हाई Inertia को हम ऑब्जेक्ट के मास से रिलेट कर सकते हैं। जितना ज्यादा मास किसी ऑब्जेक्ट का होता है उतना ही ज्यादा हमें फोर्स अप्लाई करना होता है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इस सिचुएशन को ध्यान से देखिए। अगर हमारे पास एक खाली बॉक्स है और हम उसे मूव करने की कोशिश करते हैं तो वो इजीली मूव हो जाता है बहुत कम फोर्स लगा के। बट अगर ये बॉक्स बुक से भरा हुआ हो और अब हम इसे मूव करने की कोशिश करें तो हमें बहुत ज्यादा फोर्स अप्लाई करना होगा। इट मीन्स जितना ज्यादा मास होगा उतना ही ज्यादा हमें फोर्स अप्लाई करना होगा। इट मीन्स ऑब्जेक्ट के मास से हम Inertia का पता लगा सकते हैं और उससे हमें ये भी पता चलेगा कि किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी को चेंज करना कितना ज्यादा डिफिकल्ट या कितना ज्यादा इजी है। फोर्स इक्वल होता है मास इनटू एक्सेलरेशन के। It means F is equal to M into A। और यहाँ से हमें पता चला कि फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा m, it means mass के। So simply mass is the measure of inertia. So आज की इस वीडियो में आपको समझ आ गया होगा कि what is inertia exactly and what is the relation between mass and inertia. Next video में हम मास और Inertia इनको और ज्यादा डीप में समझेंगे कुछ इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल की हेल्प से। So it's all about inertia.